नमस्कार, मैं हूं अंशिता। तमिलनाडु में बीजेपी मैदान मारने निकली थी और कर लिया सेल्फ गोल। ताजा स्थिति ये हो गई है कि मोदी की पार्टी विरोधियों को तो नहीं ही सुहा रही है, साथियों और सहयोगियों तक ने उसकी बैंड बजाने का ऐलान कर डाला है। इससे पार्टी बैकफुट पर है। दक्षिण में खुद को मजबूत करने की जुगत में लगी बीजेपी कर्नाटक में तो पटखनी खा ही चुकी थी। इसके बाद उसने फोकस किया तमिलनाडु पर, लेकिन लग रहा है कि यहां भी उसकी दाल नहीं गलने वाली है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हो गया जो सहयोगी ही बीजेपी से नाराज हो गए, क्योंकि विरोधियों का बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोलना कोई नई और हैरानी की बात तो नहीं है। लेकिन इस बार जिस तरह बीजेपी सरकार के खिलाफ विपक्ष एकजुट हुआ है, ये आने वाले दिनों में मुसीबत बन सकता है। खैर, इस पर आगे चर्चा करेंगे। फिलहाल ये जान लेते हैं कि मामला क्या है जिस पर इतना बवाल मच गया और बीजेपी अपने ही बिछाए जाल में फंस गई। आप जानते ही हैं कि मोदी राज में जांच एजेंसियों के निशाने पर हर वो राज्य है जहां बीजेपी की सरकार नहीं है। पिछले दिनों ईडी राजस्थान में एक्टिव थी, अब तमिलनाडु पहुंच गई है। इसके निशाने पर आ गए तमिलनाडु के ऊर्जा मंत्री वी सेंथिल बालाजी। प्रवर्तन निदेशालय ने उन्हें 14 जून को धन शोधन निवारण अधिनियम यानी पीएमएलए के तहत चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया। मिली जानकारी के मुताबिक इससे पहले ईडी ने उनके चेन्नई करूर स्थित उनके आवास और सचिवालय स्थित दफ्तर में घंटों छापेमारी की। गिरफ्तारी से पहले बालाजी ने सीने में दर्द की शिकायत की तो उन्हें सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें बाईपास सर्जरी कराने की सलाह दी है। अब राज्य में अचानक हुई ईडी की इस कार्रवाई पर बवाल मच गया है। विपक्ष मोदी सरकार पर हमलावर हो गया है। खास बात यह है कि कांग्रेस से लेकर आम आदमी पार्टी, एनसीपी, उद्धव गुट वाली शिवसेना सब एक ही सुर में हल्ला बोल कर रहे हैं। खैर, किसने क्या कहा है इस पर आगे चर्चा करेंगे। फिलहाल ये जानना जरूरी है कि मामला क्या है। उससे भी बड़ा सवाल है कि अचानक से इस मामले में ईडी इतनी सक्रिय क्यों हो गई है या कर दी गई है। सबसे अहम सवाल कि क्यों सक्रिय हुई, ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि ये कोई हाल फिलहाल का मामला नहीं है, बल्कि साल 2011 से 2015 के बीच का है, जब राज्य में बीजेपी की सहयोगी कही जाने वाली अखिल भारतीय अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कड़गम यानी aiadmk की सरकार थी और मुख्यमंत्री थी दिवंगत जयललिता। उस सरकार में बालाजी परिवहन मंत्री थे। 2018 में मेट्रो ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन के एक तकनीकी कर्मचारी ने मद्रास हाईकोर्ट में एक याचिका दायर कर शिकायत दर्ज कराई कि एमटीसी में विभिन्न स्तरों पर नौकरियों के झूठे वादे किए गए और कथित तौर पर बालाजी और दूसरे लोगों ने 4 करोड़ 25 लाख की रिश्वत ली। इसके बावजूद कई उम्मीदवारों को नौकरी नहीं मिली। इसके बाद बालाजी के खिलाफ 3 प्राथमिकी दर्ज की गई और बाद में उनके खिलाफ चार्जशीट भी दायर की गई। ईडी ने जुलाई 2021 में बालाजी और अन्य के खिलाफ पीएमएलए के तहत भी मामला दर्ज किया और जांच शुरू की।
यानी बालाजी पर जॉब देने के बदले रिश्वत लेने का आरोप है। अब जरा सोचिए, मामला है 2011 से 15 का और कार्रवाई कब हो रही है? 2023 में। अब सवाल उठ रहे हैं कि जब 2014 से मोदी सरकार सत्ता में है तो पहले ही कार्रवाई क्यों नहीं हुई, क्यों किसी ने सुध नहीं ली, अब अचानक से इस मामले की याद क्यों आ रही है? इस पर जानकारों का दावा है कि इसकी वजह है 2024 में होने वाला लोकसभा चुनाव। और पहले इस मामले में कार्रवाई इसलिए नहीं हुई क्योंकि तब बालाजी जयललिता सरकार में मंत्री थे, यानी aiadmk में, जो कि बीजेपी की सहयोगी है। लेकिन जैसे ही 2018 दिसंबर में सेंथिल बालाजी ने पार्टी बदली, बस खेल शुरू हो गया। आपको बता दें कि बालाजी ने aiadmk के टिकट पर 2006 के विधानसभा चुनावों में जीत दर्ज की थी और वो 2011 से 2015 तक राज्य के परिवहन मंत्री रहे। लेकिन 2016 में जे जयललिता के निधन के बाद उन्होंने aiadmk का साथ छोड़ दिया और दिसंबर 2018 में सत्तारूढ़ द्रविड़ मुनेत्र कड़गम यानी डीएमके में शामिल हो गए। बालाजी ने अप्रैल 2021 के विधानसभा चुनाव में फिर जीत दर्ज की और उन्हें mkstalin सरकार में बिजली, शराबबंदी और उत्पाद शुल्क मंत्री बनाया गया। 2021 में इन्हें मंत्री बनाया गया। उधर इसी साल जुलाई में ईडी ने इनके और अन्य के खिलाफ पीएमएलए के तहत मामला दर्ज किया और जांच शुरू कर दी। हालांकि 2022 में जब मामला मद्रास हाईकोर्ट पहुंचा तो कथित भर्ती घोटाले में बालाजी और अन्य के खिलाफ कार्रवाई को खारिज कर दिया गया। लेकिन मई 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने बालाजी को एक बार फिर झटका दिया और हाईकोर्ट के 2022 के आदेश को रद्द कर दिया। अब क्योंकि अगले साल यानी कि 2024 में लोकसभा चुनाव है, इसलिए ईडी आईटी राज्य में सक्रिय हो गई हैं, क्योंकि ईडी से पहले आयकर विभाग ने कार्रवाई की थी। इस सबको लेकर विपक्ष भड़क उठा है। सब एक सुर में मोदी सरकार को घेर रहे हैं। लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि बीजेपी की अपनी सहयोगी aiadmk क्यों खफा हो गई है, क्यों दोनों के रिश्तों में खटास पड़ गई है। तो इसकी वजह है पूर्व सीएम जयललिता के बारे में बीजेपी के राज्य प्रमुख के अन्नामलाई का बयान। दरअसल उन्होंने दिवंगत अन्ना द्रमुक सुप्रीमो जयललिता की आलोचना की थी। उन्होंने कहा कि वो सरकारी खजाने को ठगने वाली किसी भी सरकार से सवाल करेंगे। अन्नामलाई से पूछा गया था कि क्या 1991 से 1996 जब जयललिता सत्ता में थी, वो समय भ्रष्टाचार के मामले में सबसे खराब समय था। इस पर उन्होंने कहा, तमिलनाडु में कई प्रशासन भ्रष्ट थे, पूर्व मुख्यमंत्रियों को कानून की अदालतों में दोषी ठहराया गया है। यही कारण है कि तमिलनाडु सबसे भ्रष्ट राज्यों में से एक बन गया है। मैं कहूंगा कि ये भ्रष्टाचार में नंबर एक है। अब उनके इसी बयान पर aiadmk ने 13 जून को एक प्रस्ताव पारित करके अन्नामलाई को अनुभवहीन, गैर जिम्मेदार और प्रेरित शख्स बताया। सिर्फ यही नहीं, अन्ना द्रमुक नेता और पूर्व मंत्री डी जयकुमार ने यह भी कहा कि अगर अन्नामलाई को नहीं रोका गया तो अन्ना द्रमुक भाजपा के साथ अपने गठबंधन पर दोबारा विचार करने के लिए मजबूर हो जाएगी। अब जरा सोचिए कि राज्य में भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाकर बीजेपी ने कोशिश तो मौजूदा स्टालिन सरकार को घेरने की की थी, लेकिन उल्टा खुद ही फंस गई।
क्योंकि कई विपक्षी दलों ने वी सेंथिल की गिरफ्तारी पर केंद्र सरकार पर हमला किया है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस गिरफ्तारी को सरकार का उत्पीड़न और प्रतिशोध की राजनीति करार दिया। उन्होंने कहा कि विपक्षी दल ऐसी कार्रवाइयों के आगे झुकने वाले नहीं हैं। वहीं आम आदमी पार्टी ने कहा कि ये गिरफ्तारी भारत के विपक्ष पर लगातार हो रहे हमले का हिस्सा है और ये हमारे लोकतंत्र की बुनियाद को कमजोर करती है। वहीं संजय राउत ने कहा कि विरोधी दलों को डराने का काम किया जा रहा है। अगर ईडी नहीं होती तो महाराष्ट्र की सरकार नहीं बन पाती। वहीं एनसीपी की कार्यकारी अध्यक्ष सुप्रिया सुले ने कहा कि मुझे बिल्कुल भी आश्चर्य नहीं हुआ, क्योंकि पिचानवे प्रतिशत सीबीआई और ईडी के मामले विपक्षी दलों के खिलाफ हैं। मैं संस्थानों को दोष नहीं दूंगी क्योंकि संस्थान खुद से कोई कार्रवाई नहीं करते। उन संस्थान के पीछे कोई बड़ी शक्ति है जो ये सब करवा रही है। यानी बीजेपी विरोधियों और सहयोगी दोनों के निशाने पर आ गई है, जिससे एक सवाल और पैदा हो गया है कि अब बीजेपी क्या करेगी। लेकिन इस सवाल का जवाब तो अभी किसी के पास नहीं है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।